Hello and welcome to RLR Excel network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग एंड ऑसम वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप एक्सेल के अंदर multiple dependent drop down list बनाना सीख सकते हैं। Alright, multiple dependent drop down list क्या होती है, चलिए पहले इसको समझते हैं, उसके बाद फिर हम इसको कैसे क्रिएट कर सकते हैं ये हम सीखेंगे। सो, उसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ कंट्रीज नेम, कुछ स्टेट्स नेम और कुछ सिटीज़ नेम का एग्जाम्पल लिया हुआ है, जिसमें से कंट्री नेम है America, India and China. And on the basis of these country name यहाँ पर इनके क्या स्टेट नेम हो सकते हैं ये मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, और इनके स्टेट नेम के बेस पर उस स्टेट में कौन-कौन सी सिटीज़ हो सकती हैं उनके कुछ रैंडम डेटा मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं। और उसके हिसाब से अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ अमेरिका, लेट्स से मैं चेंज करता हूँ इंडिया, तो क्या होगा कि इंडिया के अंदर जितने स्टेट हो सकते हैं जो मैंने डेटा के अंदर पुट किया हुआ है वो सारे के सारे इस वाले स्टेट वाले सेल के अंदर आ जाएंगे, जैसे यूपी, एमपी एंड यूके। अगर मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ यूके मीन्स उत्तराखंड, सो उत्तराखंड के अंदर कौन-कौन सी सिटीज़ अवेलेबल हैं जो मैंने डेटा के अंदर यूज़ किया है वो सारे इस लिस्ट के अंदर आ जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाली लिस्ट सिटी वाली डिपेंडेंट है अपने स्टेट वाले पर। अगर मैं यहाँ पर चेंज करके करता हूँ यूपी, सो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो नाम आएंगे वो सारे यूपी के आ जाएंगे। अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से एमपी, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जितने भी नाम आएंगे वो सारे एमपी के आ जाएंगे। इसका मतलब कि हर सेल अपने प्रीवियस वाले सेल पर डिपेंडेंट है। सो, इस तरीके की DEPENDENT DROP DOWN LIST हम एक्सेल के अंदर कैसे क्रिएट करते हैं, चलिए मैं आपको इसको सिखाता हूं। उसके लिए मैंने यहां पर जो डेटा लिया हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये मैंने डेटा यहां पर यूज किया हुआ है। ऑलराइट, ये देखिए, मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं। ये मैंने डेटा यहाँ पर लिया हुआ है, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंट्री नेम सबसे पहले इंडिया, अमेरिका और चाइना। फिर कंट्री नेम के अंदर इंडिया जो है, इंडिया के अंदर कौन-कौन से स्टेट हैं, फिर अमेरिका के अंदर कौन-कौन से स्टेट हैं, फिर चाइना के अंदर कौन-कौन से स्टेट हैं, फिर उसके बाद यूपी जो आपका स्टेट है उसके अंदर कौन-कौन सी सिटी हैं, फिर एमपी जो सिटी है उसके अंदर कौन-कौन सी सिटी हैं, फिर यूके जो स्टेट है उसके अंदर कौन-कौन सी सिटीज़ हैं। सेम मैंने इन सब के लिए जो है ये डेटा क्रिएट किया हुआ है। तो मैं क्या करूंगा, सिंपल अपना यही डेटा उठा लेता हूं और आपको मैं सिखाता हूं कि कैसे आप dependent drop down list create कर सकते हैं। ऑलराइट, मैं जस्ट यहां पर पेस्ट कर देता हूं। उसके बाद अब आपको क्या करना होगा कि DEPENDENT DROP DOWN LIST बनाने के लिए दो काम करने होंगे। सबसे पहले कि आपको अपनी हर एक सेल को नेम देना होगा, सेल रेंज को नेम देना होगा। सो आप क्या कर सकते हैं कि उसके लिए जैसे मान लीजिए मैं इस सेल को सिलेक्ट करता हूं और मैं चाहता हूं कि इसको एक नाम दे दूं जो इसका ये ऊपर वाला नाम है। जैसे मान लीजिए मैं इस ये जो स्टे, अ, सिटीज, अ, स्टेट्स आ रहे हैं वो सारे के सारे इंडिया के अंदर हैं। सो मैं इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर नाम दे दूँ, इसका नाम इंडिया। ये सारे स्टेट जो अमेरिका के अंदर है सो इनको मैं सिलेक्ट करके अमेरिका नाम दे दूं, इनको मैं जो है चाइना दे दूं। सिमिलरली मैं इन सब के लिए कर दूं। तो अगर आप ये वन बाय वन करेंगे तो आपके लिए बहुत टफ होगा। सो मैं आपके इसके लिए शॉर्टकट बताता हूँ। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अपने सिर्फ कंट्री वाले कॉलम को छोड़कर इतने पूरे डेटा को सिलेक्ट करें और कीबोर्ड के अंदर कंट्रोल शिफ्ट एफ थ्री बटन दबाएं, या फिर आप ऑल्सो जो है क्या कर सकते हैं, फॉर्मूलाज के ऊपर जाकर क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। ये नेम मैनेजर मैंने ऑलरेडी डिटेल में अपनी पुरानी वीडियोस के अंदर सिखाया हुआ है कि define name, use formula, create from selection या नेम मैनेजर आप कैसे यूज करते हो। आपको जस्ट सिंपल क्या करना है कि इसके अंदर से जो टॉप रो वाला ऑप्शन है उसके ऊपर चेक मार्क लगे देना है, बाकी सबके ऊपर से हटा के उसके बाद ओके कर देना। अब जैसे मैं ओके करूंगा तो होगा क्या कि जितने भी नेम है उनके ऊपर जो टॉप में नेम है वो क्या बन जाएगा, एज अ टेबल नेम के रूप में बन जाएगा। चलिए मैं दिखाता हूं आपको। ये देखिए, अब मैं इसको सिलेक्ट करूंगा तो इसका जो टेबल नेम है वो है इंडिया। अगर मैं इसको सिलेक्ट करूंगा तो इसका नाम है अमेरिका। सिमिलरली अगर मैं इसको सिलेक्ट करूंगा तो इसका नाम है फ्लोरिडा। सो ये सिंपल तरीका होता है जिससे आप जो है नेम मैनेजर की हेल्प से क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं क्या करूंगा, अपना DEPENDENT DROP DOWN LIST बनाना स्टार्ट करूंगा। ऑलराइट, सो सबसे पहले मैं ले लेता हूं कंट्री, उसके बाद मैं यहाँ पर ले लेता हूं अपना स्टेट, उसके बाद फिर मैं यहाँ पर अपना ले लेता हूँ सिटीज़ का नाम, और उसके बाद जो है मैं अपना सिंपल जो है DEPENDENT DROP DOWN LIST create करूँगा। सो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अपने इन तीन सेल को या जितने भी आपको लिस्ट क्रिएट करनी है उतने सेल्स को आप सिलेक्ट कर लें। डेटा के अंदर जाएं, डेटा वैलिडेशन के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से अलाउ के अंदर से सिलेक्ट करें लिस्ट, और यहाँ से आप जो है सोर्स के अंदर आपके कंट्रीज़ की जो नेम की लिस्ट है वो कहाँ पर एग्जिस्ट कर रही है उसको आप सिलेक्ट कर लें। तो मैं इस सेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद कर दूंगा मैं सिंपल ओके। तो आप देखेंगे कि ये जो है सिंपल एक ड्रॉप डाउन लिस्ट, जैसे आप नॉर्मली ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाते हैं वैसे ये ड्रॉप डाउन लिस्ट बन चुकी है। ऑलराइट, अब मैं क्या करूँगा, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ उसके बाद, ताकि आपको ये ईजिली समझ में आ जाएगा। और यहाँ पर जो मैं इनको यहाँ से नाम पुल करने के लिए, चूंकि ये नेम मैनेजर के थ्रू जो है मैंने सभी को नेम डिफाइन कर दिया है, तो मैं इनडायरेक्ट फॉर्मूले के हेल्प से इन नेम को पुल कर लूँगा। अब क्या होगा कि इनडायरेक्ट फॉर्मूले में जब मैं इन नाम को पुल करूँगा तो ये जो है ना इनको समझेगा, इनको समझेगा, इनको समझेगा, मतलब इनके हेडिंग के नेम को समझेगा और हेडिंग के नेम के बेस पर जो जो इनके नीचे लिस्ट है वो लिस्ट जो है उठा देगा। कैसे? टाइप करते हैं ऑल्ट डी एल ताकि ये डेटा वैलिडेशन का पेज है। यहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे लिस्ट, यहाँ पर आप सोर्स के अंदर क्लिक करेंगे और फॉर्मूला लगाएंगे इनडायरेक्ट, ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब ये कहाँ से उठाए, अब मैं जैसे सिलेक्ट करता हूँ अमेरिका, तो ये क्या होगा कि अमेरिका मैंने नेम यहाँ सेलेक्ट कर दिया है, लेकिन इनडायरेक्ट फॉर्मूला पहुंच जाएगा यहाँ पर इस वाले अमेरिका के पास, और उसके बाद चेक करेगा कि इस लिस्ट के अंदर कौन-कौन से नाम आ रहे हैं, तो जो जो भी नाम आ रहे हैं वो इस सेल के अंदर उठा के मुझे दे देगा। और फॉर्मूला को क्लोज करने से पहले मैं क्या करूँगा, ये जो डॉलर का सिंबल है इसको मैं ज़रूर रिमूव कर दूंगा, वरना अगर मैं फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट करूंगा तो ये जो है पुट नहीं होने देगा मुझे। इसके बाद आप सिंपल ओके कर दें, सो ये जो है हो चुका है। अब आप इसको जो है जस्ट कॉपी पेस्ट कर दें, सो ये अप्लाई हो चुका है। उसके बाद सेम जो है मैं सिटीज़ नेम के लिए भी करूंगा, तो मैं टाइप करूंगा या प्रेस करूंगा ऑल्ट डी एल, यहाँ से मैं लिस्ट सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से सोर्स के अंदर मैं इज इक्वल टू और इनडायरेक्ट फॉर्मूले को पुट कर दूँगा, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले किया था। उसके बाद मैं इस वाले सेल को सिलेक्ट करूँगा क्योंकि इस बार सिटीज़ के लिए ये डिपेंडेंट होगा स्टेट के ऊपर। ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और मैं यहाँ से जो है डॉलर का सिंबल हटा दूँगा ताकि जब मैं फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट करूँ तो ये दिक्कत ना दे। उसके बाद सिंपल आप कॉपी पेस्ट कर दें। सो ये आपका डेटा जो है रेडी हो चुका है। ऑलराइट, अब अगर आप यहाँ पर कोई भी नाम सिलेक्ट करता हूँ, लेट्स से मैं करता हूँ चाइना, सो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है सारे चाइना के स्टेट्स जो है आ जाएँगे। ये देखिए, अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से शंघाई जो कि चाइना का स्टेट है, तो यहाँ पर क्या होगा कि इस टेबल लिस्ट के अंदर से जितनी भी शंघाई की सिटीज़ हैं वो सारी की सारी आ जाएँगी। देखिए यहाँ पर ये सारी की सारी लिस्ट आ चुकी हैं। आप जैसे इंडिया में चूज़ करता हूँ, यहाँ पर देखिए मैंने चूज़ किया इंडिया, तो यहाँ पर आ जाएँगे सारे इंडिया के स्टेट्स। मैं यहाँ पर चूज़ करता हूँ लेट्स से यूपी, सो यहाँ पर क्या होगा कि यूपी के जितनी भी सिटीज़ हैं वो सारी आ जाएँगी जो इस लिस्ट के अंदर, जैसे आजमगढ़, बनारस, कानपुर। मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए यूपी के अंदर आजमगढ़, बनारस, कानपुर। सो ये एक आसान तरीका होता है जिससे आप एक्सेल के अंदर अपनी एक multiple dependent drop down list create करना सीख सकते हैं। आपने ऐसा इंटरनेट पर अगर आप किसी वेब पेज पर जाते हैं तो ऐसे ज़रूर देखा होगा जिसके अंदर आपकी पहली लिस्ट किसी दूसरी लिस्ट के ऊपर डिपेंडेंट होती है। सो, ये काम आप एक्सेल के अंदर कैसे कर सकते हैं ये मैंने आपको आज सिखाया हुआ है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद भी आई होगी और आपको समझ में भी आया होगा कि DEPENDENT DROP DOWN LIST कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अब अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, क्योंकि आगे की आने वाली वीडियोस बहुत ही एडवांस और यूनिक होने वाली है। ऑलराइट, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।